धर्म योधा गरूर ठहरिये बाबा आप मेरी पीट पर बैठ जाएगे यदि हम दोनों मिलकर ढूलेंगे तो वो बारा संगर शीगर ही मिल जाएगा मैं तो सूच रहा था इसके यहां से जाते ही रेखा बार कर जाओगा पर इसने तो फसा दिया मैं तुम्हारे साथ तुम्हारी पीट पर क्यों? कोई समस्या है बाबा? नहीं नहीं समस्या कैसी? चलो पुत्र उत्तम गहू उत्तम जोकार्य माली समाली की बुद्धी नहीं कर पाई सिंग मुखम और गटासुर का बल नहीं कर पाया अगली मुखम का अगली तक तो नहीं कर पाया तुम्हारे चल न उस कार्य को सहज कर दिया वो रहा बारा सिंगा उधर भागा जा रहा है यहन व्रिक्षों के बीच में तीवर गती से उड़ो पुत्र असरो यही असर है जाओ अपना लक्ष प्राप्त करो सेकरे आगे बढ़ाओ वो रहा अले कहां गया उधर देखो पुत्र वो रहा अभी पकड़ता हो इसे फिर लुप्त हो गया तीबढ़ाओ असरो तुझे हमारी ही होगी शीगर ही लोटना होगा मुझे असर कहीं अदिती मा तक नहां पहुच जाए यह मौर को बख्षी मेरे जाल में पस गया अब इसे तब तक बटकाऊंगा जब तक असर से नपती बच्रांग देव माता तक पहुच नहीं जाते है वो रहा बारा सिंगा दूर भागा जा रहा है गतीब बढ़ाओ पुत्र दीव्र और दीव्र कुछ विच्चे तरह लग रहा है मुझे इतनी उत्तम द्रिष्टी के बाद भी बारा सिंगा दिखाई में देता और इन बाबा को हर पर दिख जाता है मा यहां ओती तो कुई न कोई उपाय अवश्यस हो जाती पर जो मुझे दिखाई भी नहीं दे रहा उसे कैसे ढूंडू मैं जानता है सूर्य की पूजा प्रतिदुन क्यों करते हैं क्योंकि ये प्रत्यक्ष देवता है इनके बिना संसार का परिचालन असंभव है हम सब के प्रत्यक कर्म का यदि कोई साक्षी है तो वो है केवल सूर्य देव इनकी द्रिष्टी से छिपपाना किसी के लिए भी संभव नहीं है मुझे मार्ग मिल गया मार्ग रुक क्यों गय पुत्र हमें बारा सिंगा को ढूमना है चिंता मत खेजे बाबा मैं आपकी साहता ही कर रहा हे सूर्य देव मैं विंता पुत्र गरुड आपकी आरा अधना करता मेरा प्रणाम स्विकार कीजिए सूर्य का आववान क्यों कर रहा है अम्सुर्य देवान अम्सुर्य देवान अम्सुर्य देवानड़ ओम सुर्य दिवाई नमा अरुन भाईया अपने छोठे भाई का प्रडाम स्विकार कीजिये मुझे तुम पर गर्व है गरुड मा को दास्ता के श्राफ से मुख्व करवाने के लिए हर संभव प्रत्न कर रहे हो तुम भारे मार्ग में तरह तरह की बादाएं आएंगे किन्तो अंत में तुम सफल होगे ये मेरा प्रिड विश्वास है तुम पर भाया मेरी प्रेड़ना है शेशनाथ भाया से मने आपकी कता सुनी पर्दविक सित सुरूप को भी आपने अपनी दुर्भलता नहीं बनने दिया बल्कि इसे सुईकार किया जिस प्रकार आपने अपनी नियती को अपनी शक्ती बना दी ये अद्भुत है भाया सुर्य से सीधा संबल के इसका कहीं ऐसा ना हो कि हे सुर्य देव आपके आशिरवात की कामना से मैंने आपका अभान किया ख्रिपा आप बारा सिंगा को ढूलने के लिए मेरी साहिता कीजिए ताकि मैं ब्राह्मन बाबा को उनकी अड़नी देकर अधिती मा के तप स्थल की रक्षा करने के लिए वापस लोट जाओ तुम सद्गुणी हो गरूल प्रत्यक प्राणी में अच्छा ही ढूणना चाहते हो इसलिए दुष्ट तुमें छल पाते हैं मैं समझा नहीं जिसका तुम पीछा कर रहे थे वो बारा सिंगहा वास्तविक रूप में है ही नहीं और नहीं व्यक्ति ब्राह्मन है जिसे तुम अपनी पीछ पर बिठा का यहां तक लेकर आएगा राहु नाम का असुर है ये मनुवांचित रूपधारण कर सकता है स्वयम को दो भागु में बाट सकता है एक ही समय पर दो स्थानु पर प्रकट को सकता है जिस प्राह्मन और बारा सिंहा के भ्रमजाल में फसकर तुम यहां तक चले आए हो ये सब इसी की माया है हाँ, हाँ असुर हु मैं और छल विद्या है मेरी किन तु मेरा भेद बताकर तुने बहुत बड़ा अपराद किया है सूर्य अवसर मिला, तो तुझे जेवी थे निगल जाओंगा मैं हाँ तु मेरे सामने प्रामन का रुब्ली कराया तु इसलिए तुझे मैं छोड़ा हु कि तु दंग अवस्चे मिलेगा तुझे जिस प्रकार तुने स्वेंग को दो भागों में बाद कर मेरे साथ चल किया है यदि फिर किसी के साथ ऐसा चल किया तो तो सदैव के लिए दो भागों में बढ़ जाएगा अब फिर तेरे दोनों भाग कभी एक साथ नहीं मुपाएंगे ये मेरा श्राप है किछी ये ये साथ तेर प्रीछ अ Hyun सी करते हुआ ऑम्र नुआ करिया व्रीफ यह जुड़ında हुआ हुआ करदार करें हां कर दो ज team हे सुर्यदेव, अरुन भाईया, आप दोनों ने मेरी साहता की आपके ही कारण में अधिती मा की तपो भूमी की रक्षा कर पाया और मा को दिया वचन भी निवा पाया आप दोनों का बहुत बहुत आभार अधि कौन सी अत्रिष्य शक्ती है इस बक्षी के पास जिसके कारण हमारा प्रतेक रहार्दिफल हो रहा है ना ये बल से पराजित होता है और ना ही छल से क्रोज से भी नहीं होगा सेनपती बुद्धी का उपयोग करना होगा यदि इसके पास अध्रिष्य शक्ती है तो उसकी काट के लिए हमें भी अपनी अध्रिष्य शक्ती का प्रयोग करना होगा अध्रिष्य शक्ती है हमारी पास मा पाताल भैरवी स्मरण कीजिये सेनपती घंगोर तपस्या के कारण आपको वर्दान मिला था जब भी आपको आवर्शक्ता होगी ते भी मा आकिस वहायता के लिए अवश्य आएंगी उत्तम सिंगिका सही समय पर सही उपाय सुझाया है तुमने परन्दु मा का क्रोध अत्यधिक प्रबल है जती हमने एक बक्षी का वद्ध करने के लिए मा का आवान किया और उन्हें उचित नहीं लगा तो उचित अनुचित के लिए अब विलम हो चुका है सेनपदी पहले ही हमारी माता दिती चिंदित हैं यदि देव माता की तपस्या भंग करने का अपना वचन हम पूरा नहीं कर पाए तो कितनी निराश होंगी वो कितना दुख पहुचेगा उन्हें सहीगा तुम नहीं असुर है हम वचित अनुचित वाद विवाद व्यर्थ हैं हमें किसी भी प्रकार अपने मनुवांचित लक्ष को प्राप्त करना है यहीं हमारी नीती है और नीती अम बाताल पर्वे नमहा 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 यस्तम जोती पर्वे प्रकटी यस्तम जोती पर्वे प्रकटी यस्तम जोती पर्वे प्रकटी विदान के अचानक मेरा हबान क्यों किया है तुने शीघर कारण बता अन्यथा अपने विनाश के लिए तैयार हो जा आप हम असुरों की इस देवी है माता और आपने जो वर्दान मुझे दिया था आप उस वर्दान से बंदी भी है वो सब परण है मुझे बता क्या चाहिए तुझे यह बक्षी मेरे मार्ग में बाधा बन रहा है मुझे मेरे नेत्रों में काटा बुनकर चुम रहा है और तू चाहता है कि यह बाध इस दुष्ट पक्षी का साम्रा करें उस पक्षी ने गोई अपराथ नहीं किया फिर भी पक्षी अकेला होकर भी परोपकार कर रहा है और तुम असुर्फ देवताओं से स्वर्ग छीनने के बाद भी अधर्म कर रहे हो जदी हमने देवमाता का तभभाण नहीं किया तो वो अपने पुत्रों के लिए अनेकों शक्तिया प्राथ कर लेगी प्रस्न यहाँ धर्म याव धर्म का नहीं प्रस्न है आपके वचन का आपके दिये वर्दान का मेरे वर्दान का अनुचित लाग उठा रहा है तूँ पहले भी अनेक बार मेरे बचन की शक्ति से मुझे विवश्ट रचुका है तू मसुर्भ भक्ति का मार केवल शक्ती प्राथ करने के लिए चुनते हो, किन्तु शक्ति कप्रयों परुप्तार करने के लिए कभी नहीं करते, ठैरे और जया से दूर, येवल स्वार्फ कपत चुनते हो, इसलिए बर्दार पाने की बात भी विनाश ही होता है। मैंने अपना मनोरत आपके सामने पर कट कर दिया है माता। आप मेरे एकछा पूर्ण करें। जैसे एक पार, मुख से निकला हुआ शब, वापस नहीं जाता, उसी प्रकार, दिया हुआ वजजन तो पूर्ण करना ही होता है। यही विधी का विधान है। मैं तेरी इच्छा पूर्ण करूँगी वजरांग। सामना करूँगी उस पक्षका मैं। तुम्हारा सुझाया उपाय, अवश्य कारे करेगा सिनिका। जब सुयं बाताल भैर भी उसका समना करेगी। अब उस दोस्ट के परती हो, मिस्चित है। जब बाता तुम्हारा दोस्ट करें तुम्हारा यहारा अर्ण करें जब ऐसे वांग। स्ट्स्ट करेंगे। यहारा थाँ जवश्य जब लिए फ्लिए जब खिर लुकुकूए दो साच कैनल दूचे में चूने में, लुकूच में ऊपना। देवी माग का रूप इतना रौद्र क्यों है? क्या वो बहुत क्रोध वाली है? देवी माग की अनेक महा विद्याओं में से कुछ, जैसे छिन्नमस्ता, काली और पाताल भहर्वी का रूप अत्यंत भहंकर है. उनका क्रोध प्रचंड है. फिर भी वो बिल्कुल इस स्नारियल की तरह हैं. बाहर से कठोर, पर भीतर से कुमन. स्वभाव से मृदू और मम्ता में अनन्त. मा के इस रूप से पापियों के हिर्दय में भयुत्पन होता है. और उनके सचे भक्तों को ये आश्वासन मिलता है, कि जब तक मा का आशिरवाद उनके साथ है, कोई बुराई उनका आहित नहीं कर पाएगी. खिन्तु मा, देवी मा ने भगवान शिव के उपर पाउं क्यों रखा है? एक बार देवी मा संसार की रक्षा के लिए दैंतियों का वद करने पर विवश हो गई थी. अनगिनद दुष्टों का सहार किया इनों में, पर तब तक इनका क्रोध विक्राल रूपधारन कर चुका था. अपने आवेश पर इनका नियंत्रन नहीं रह गया था. ऐसा लगने लगा था जैसे इनकी अंतहीन शक्ति अब पूरे ब्रह्मान का विनाश करके ही रहेगी. ऐसे में शिवशंकर जगत कल्यान के लिए देवी मा के मार्ग में भूमी पर लेट गये हैं. और शिग्रही महाकाली ने अंजाने में चरण अपने आराध्या के उपर रखती है. और जब देवी मा कोई अनुभव हुआ कि इन्होंने क्या कर दिया है, तो ये गलानी से भर उठी. रख्त से सनी इनकी जीवा मुँसे बाहर निकल आई और इनका क्रोध पूरी तरह शांद हो गया. अदभध है देवी मा. अदभध है इनका क्रोध. इनका प्रेम. आपका प्रतिक आदेश मुझे स्विकार है, मा. किन्तो मैं आपसे युद्ध नहीं कर सकता. इस एक शन उठी जाए यहां से. अन्यथा अपनी मृत्यू का उत्तरदाई तुस्वेभ होगा. आपके हाता से मृत्यू मिले. इससे वड़ा सा उभाग्यों क्या हो सकता है मेरे लिए? तो फिर यही सही!